हाई गाईज वेल्गम बैक टो मैं चैनल होम्स किचन आज मैं बनाने जा रही हूं हलकोवा वर्फी आये बनाना सुरू करते हैं कड़ाई मैंने गर्म होने के लिए दे दी है अब इसमें हम देशी घी डालेंगे ये वजन में 150 ग्राम है इसे गर्म होने देते हैं घी हमारी गर्म हो चुकी है अब इसमें हम मैदा डालेंगे एक कप वजन में ये 250 ग्राम है इसे इसमें डाल देंगे अब इसे हम बुल लेंगे ग्यास के फ्लेम को हमें लो कर देना है और इसे बुलना है इसे बुल लेना है ग्यास के फ्लेम को हमें मीडियम कर देना है और इसे बुनते जाना है ये देखिए मैदे का कलर चेंज होना सुरू हो चुका है मैदा हमारा मुंचुका है अब इसमें हम इलाइची पाउडर डालेंगे इसे डालके अब हम मिला देंगे अब हम ग्यास के फ्लेम को आफ कर देंगे और ठंडा होने का वेट करेंगे मैदा हमारा ठंडा हो चुका है अब इसे हम बॉल में ट्रांसफर कर लेंगे यह देखिए मैने सारे मैदे को बॉल में ट्रांसफर कर लिया है अब हम इस मैदे में पिसीवी चीनी डालेंगे एक कप यह वजन में 100 ग्राम है अब इसे डालके अब हम मिला देंगे इस तरीके से हमें मिला लेनी है यह देखिए मैने चीनी को मैदा में अच्छे से मिला दिया है अब इसे हम केक मोल्ड में इसे हम डाल देंगे अब मैंने एक केक मोल्ड ले लिया है अब इसमें हम बटर पेपर लगा देंगे इस तरीके से हमें लगा देनी है उसके बाद इसमें हम थोड़ा तेल डालेंगे और ग्रीस कर देंगे यह देखिए मैंने इसको अच्छे से ग्रीस कर दिया है अब इसमें हम मैदे को डाल देंगे उसके बाद इसको बरावर से हम इस तरीके से कर देंगे इस तरीके से हमें बरावर से कर देना है इस तरीके से हमें बरावर से हर देना है उसके उपर हम अब बादाम डाल देंगे उसके बाद इसको हम जमने के लिए आदे घंटे के लिए इसको अब हम फ्रेज में रखते हैं उसके बाद आपको हम दिखाते हैं आदे घंटे हो चुके हैं अब इसको हम एक बार देख लेते हैं बरफी हमारी अच्छे से सेट हो चुकी है अब इसे हम निकाल लेंगे इस तरीके से हमें निकाल लेनी है ये देखिए अब इसे हम काट लेंगे आप इसे आप अपने हिसाब से इसे किसी भी सेप में काट सकते हैं घर के बेसिक चीजों से ये बन जाती है परफी और खाने में उतनी अच्छी लगती है आप इसे बना के छे मैंने आप इसे एर टाइट कंटेनर में इसे आप इसे खा सकते हैं बिलकुल खराब नहीं होती है आप एक बार जरूर बना के ट्राइ करें एक बार बना के लगती है ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है ये बर्फी थाने में उतनी ही टेस्टी है आप एक बार जरूर ट्राइ करेंगे ये हमारी हलकोवा बर्फी बनके बिलकुल रेडी है अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करें लाइक करें सेयर करें एंड बेल आइकन प्रेस करना ना भूले थैंक यू